Hello everyone, welcome to my YouTube channel UNIPEAK. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि चेंजेस होते क्या हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। चेंजेस जो है हमारे आसपास देखने को मिलते ही रहते हैं, जैसे कि जो पानी है उसका आइस में बदल जाना अगर हम फ्रीजिंग प्रोसेस करेंगे, और आयरन का काफ़ी समय के बाद रस्ट में बदल जाना, ठीक है, उस पर रस्ट आ जाना, जंग लग जाना, शुगर डिज़ोल्व होगी मिल्क में, या कैंडल वैक्स मेल्ट होगी हीटिंग करने पे। ये सारे जो चेंजेस हैं ये दो टाइप्स के होते हैं, Physical change और केमिकल चेंज। तो आइए आज की वीडियो में हम पढ़ते हैं Physical change के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। Physical change देखिए क्या है, इसके कुछ पॉइंट है वो डिस्कस करते हैं। तो पहला पॉइंट है कि any change in which no new substance are formed is called a physical change. कोई भी चेंज हो, ठीक है, कोई भी चेंज हो जिसमें कोई भी नया सब्सटेंस नहीं बन रहा है, ठीक है, उसको Physical change कहेंगे। जैसे कि बटर का पिघलना, ग्लास पेन का टूटना या पानी का बॉयल होना। अब देखो बटर पिघल रहा है लेकिन रहेगा तो बटर, ऐसा तो नहीं पिघलने के बाद वो कुछ और बन जाएगा। और ग्लास पेन भी टूटने के बाद ग्लास ही रहेगा, ऐसे नहीं कि वो वुडन बन जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है। Means no new substance form, नया सब्सटेंस नहीं बनता है, ठीक है। और इन्होंने बोला था ये जो चेंज होते हैं फिजिक, ये Physical properties में चेंज आता है, यानी कि फिजिकल मीन्स Physical properties मतलब जैसे कि कलर, शेप, साइज़ और फिजिकल फॉर्म में चेंज आएगा, तो इसमें कोई भी नया सब्सटेंस नहीं बनेगा, तो उसी को Physical change कहते हैं। और ये अ, मतलब रिवर्सिबल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। ऐसे इरिवर्सिबल नहीं कैटेगरी में डालेंगे, ये मे और मे नॉट बी रिवर्सिबल, ठीक है। आई होप आपको ये Physical change के बारे में इंफॉर्मेशन समझ आ गई हो। कुछ एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं, ब्रेकिंग ऑफ ग्लास, ठीक है, mixing can, mixing candies physical change है, ठीक है, नया सब्सटेंस नहीं बन रहा है। श्रेडिंग पेपर, पेपर को काट देना, पेपर ही रहेगा वैसे, ठीक है। फोल्डिंग पेपर भी, melting ice, chopping wood, cutting hairs, dry ice sublimation, ठीक है, बॉइलिंग वाटर, बेकिंग एयर, वैगी बनेगा, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल Physical change के थे, ठीक है। तो आई होप आपको ये Physical चेंजेस समझ आ गए होंगे, उसकी डेफिनेशन क्लियर हो गई होगी। अगली वीडियो में हम देखेंगे कि क्रिस्टलाइजेशन होता क्या है, तो मेरे साथ बने रहिए। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। धन्यवाद।